जिस तरह से देश को हर मोर्चे पर फेल करने का काम मोदी जी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में मोदी योगी की डबल इंजन की सरकार कर रही है इससे लोगों में निरासा है और जो चुनाओ परिणाम आये हैं वो इसी बात का साब संकेत है पूरी की पूरी उत्तर प्रदेश की सक्ता सारे मंत्री और विधायक राजभर जी की पार्टी, निशाज जी की पार्टी, अपना दल, महान दल, सारी पार्टी मिलकर समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी इंडिया गड़मंदन के प्रत्यासी के खिलाब परचार कर रहे और एक लाख चौबिस हजार वोट वहाँ समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी को मिला 43,000 वोटों से जीत हासिल की पत्रकार बंदूओं को नमस्कार पुत्तर प्रदेश में घोसी उप्चुनाओं का जो नतीजा है ये 2024 के पहले लोकसभा के चुनाओं के पहले एक बड़ा संकेत है कि उत्तर प्रदेश और देश की जनता अब जुमला पाटी को हटाने का मन बना चुकी है जिस तरह से देश को हर मोर्चे पर फेल करने का काम मोदी जी कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में मोदी योगी की डबल इंजन की सरकार कर रही है इससे लोगों में निरासा है और जो चुनाओं परिणाम आये हैं वो इसी बात का साप संकेत है पूरी की पूरी उत्तर प्रदेश की सक्ता सारे मंत्री और विधायक राजभर जी की पार्टी निशाज जी की पार्टी अपना दल महां दल सारी पार्टी मिलकर समाजवादी पार्टी के प्रत्यासी इंडिया गड़मंदन के प्रत्यासी के खिलाब परचार कर रहे समाजवादी पार्टी के प्रत्याती को मिला 43,000 वोटों से जीत हासिल की तो कहीं न कहीं एक बड़ा संकेत है 2024 के लोकसवाचुनाओ के पहले कि अब जंता मन बना चुकी है भारती जुमला पार्टी को हटाने के लिए और उप्चुनाओ के पूरे נतीजे को अगर आप देखते हैं तो ये भी साप हो गया है कि इंडिया का गड़बंदन जो है वो भुरी तरीके से BJP को पराजित करेगा इंडिया को पराजित करेगा इंडिया वाले जीतेंगे अडानी वाले हारेंगे जो इंडिये सिर्फ अडानी के लिए काम कर रहा है जो प्रधान मंत्री मोधी सिर्फ अडानी के लिए काम कर रहा है उनको इंडिया गड़बंदन हराएगा हटाएगा तो इंडिया वाले जीतेंगे अडानी वाले हारेंगे ये भी इस बात का संकेत बंगाल का उपचुनाओ का नतीज़ा देखिए भारती जनता पार्टी को हराने का काम टीमसी ने किया 96,000 वोट मिले 1,35,000 वोट जारखंड में मिले JMM का प्रत्यासी वहां से जीता 1,26,000 वोट घोसी में मिले 80,000 वोट केरल में मिले तो पूरा का पूरा जो इंडिया का गड़बंदन डल है उसका जो बरड़ नाम है उपचुनाओ का ये भी यही कारण है मोदी जी के घबराने का और इसलिए वो कह रहे हैं कि अब इंडिया के नाम से गड़बंदन बन गया है तो हम इंडिया का नाम ही बदल देगे इतनी घबराहट इतना डर इतना भै प्रदार्मंति नरेंद्र मोधी को कल को भारत के नाम से गडबंदन बन जाएगा तो आप देश का नाम भारत रखेंगे यह किस प्रकार का डर और भै है यह तो देश के साथ धोखा है कि आप देश का इन नाम बदलने पूतारू हो गए बाबा साथ डॉक्टर भीम राम बेटकर ने जो सम्विधान लिखा उसका आर्टिकल वन कहता है इंडिया डैट इस भारत अब मोजी जी घवरा के इंडिया का नाम ही बदलना है इंस, इस्रो, IIT, IIM, Reserve Bank of India, State Bank of India सब में तो इंडिया लगा है कहा तहां बदलोगे आप भाई Republic of India लिखा रहता है हमारे पासपोर्ट में Reserve Bank of India लगा रहता है नोट में तो सब कुछ आप बदल दोगे तो इसलिए ये घवराहट का नतीजा है और तीसरा भी से जो One Nation, One Election की बात की जा रही है ये मोदी जी अपने दोस्त के साथ मिलके पास साल तक लूट की खुली छूट चाहते हैं और इसी के कारण वो चुनाओ से भाग रहे है One Nation, One Election की बात कर रहे है ये होगा कैसे किसी को समझ में नहीं आता आप मान लिजे एक बार सारे देश का चुनाओ एक साथ करा दीजी फिर कोई सरकार बीच में गिर जाएगी तो क्या वहाँ दुबारा चुनाओ ही नहीं होगा क्या वहाँ रास्टपती सासर लग जाएगा देश का चुनाओ हुआ मान लिजे लोकसभा का लोकसभा की जो सरकार बनेगी चुनाओ के बाद पांच साल का कारेकाल वो नहीं पूरा कर पाती दो साल में सरकार गिर जाती तो देश का चुनाओ नहीं होगा यह क्या करना चाह रहे वन नेसन वन इलेक्शन के नाम पर मोदी जी समझ के बाहर है तो इसलिए जो इस समय मुद्दे है देश के सामने वो बहुत मातपून है महंगाई के बेरोजगारी के किसानों के और उसके नाम पर जनता वोट देगी आज मैं लखनव सिक्षा प्रकोस्ट के सम्मेलन में आया हूँ और हमारे पार्टी के लिए सिक्षा ही प्रात्मित्ता है स्वास्त प्रात्मित्ता है हम इनी मुद्दों पे काम करते हैं अच्छे सिक्षक हो अच्छी सिक्षा हो बच्चे अच्छे धंग से पढ़ लिखकर आगे निकलें यह हमारी प्रात्मित्ता है और इसी के लिए हमारी पार्टी अलग-अलग राजियों में जाके काम कर रही है उत्तर प्रदेश के चुनाव परिडाम पे एक बात मुझे से छूड गई थी ये कहीं न कहीं दल बदलों के लिए भी एक बहुत बड़ा संकेत ऐसे बार-बार अगर आप अपने दल बदलोगे तो जनता इसको भी पसंद नहीं करती अब जैसे राजभर जी की बैबड़ी इज़त करता था उन्होंने पिछणों के लिए बहादुरी से खड़े होकर कहा कि भारती जनता पार्टी वो पार्टी है जहां पर पिछले नेताओं को चपल उठानी पड़ती है राजभर जी ने भी का